नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका लगातार में पांचवें दिन में, जिसमें हम MP police constable 2022 के PREVIOUSYEARQUESTION कर रहे हैं। किसके कर रहे हैं? MATHS के कर रहे हैं। आपने पिछले 4 वीडियो ना देखे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल पे जाके टारगेट MP police constable के नाम से प्लेलिस्ट बनी है, उस पर जाके देखिए। मैं वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। चलिए तो ज़्यादा देर न करते हुए सीधे क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्या बोल रहा है, एक आयात की चौड़ाई 16 मीटर है और इसका विकर्ण क्या है, 65 मीटर है। ठीक, तो ये हमने एक बना लिया रेक्टेंगल, ये कितना है 65 दिया है और ये है 16 चौड़ाई दी है ना। उसी क्षेत्र का एक समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई उस आयत के रूप में क्या होगी जिसका आधार, अच्छा तो इसी के सेम एरिया से रिलेटेड हमको एक पैरेललोग्राम बनाना है जिसका बेस जो है वो क्या है 42 और हमें इसका एरिया जो है वो इसके सेम चाहिए। देखो जैसे ही ये बनाओगे तो यहाँ पे हमको क्या काम आता है, ट्रिपलेट्स काम आता है। अगर ट्रिपलेट्स काम आता है तो ये भैया क्या निकल आएगा, 63। ठीक, किसी को नहीं भी मालूम हो तो हमको सबको वो मालूम है क्या, पाइथागोरस थ्योरम। तो क्या होगा, under root of 65 square minus 16 square. ठीक, अब भैया 65 स्क्वायर क्या होता है, देखो किसी भी नंबर को अगर 5 से, कोई भी नंबर अगर 5 से एंड हो रहा है तो हम उसका स्क्वायर कैसे निकालेंगे। 5 का स्क्वायर लिखो 25 और 6 में 1 बढ़ाओ 7, तो 6 इंटू 7 कितना हो जाएगा 42, 4225। और 16 का स्क्वायर क्या होता है 256, सबको मालूम है भैया। इसको करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा 9, यहाँ आ जाएगा 11, 11 में से 5 गया कितना 6, और यहाँ 3 9 3 9 6 9। अब ये होता है 63 का। ठीक, अगर नहीं मालूम है तो कैसे निकालेंगे, देखो अगर हमको कुछ भी नहीं मालूम है कि भैया ये किसका होगा तो हम एक भैया जनरल ये तो लगा सकते हैं कि हमें मालूम है कि 60 का स्क्वायर क्या होता है 3600, और 65 का स्क्वायर अभी निकालना मैंने बता दिया। ठीक, अब ये जो नंबर है 3969 ये इन दोनों के बीच लाए कर रहा है, मतलब इन दोनों के बीच ही कहीं होगा। अब हमें यूनिट डिजिट क्या चाहिए, 9, तो ये 9 कैसे आ सकता है, 3 इंटू 3 से आ सकता है, मतलब 0 और 5 के बीच में सिर्फ एक ही वैल्यू है 3 इंटू 3, इसका मतलब वो किसका होगा, 63 का होगा। ठीक है, तो ये कितना हो गया 63। अब 63 इंटू 16 करो, ये हमारा इसका एरिया आ गया, और इसका ये सेम एरिया बराबर क्या होना चाहिए, पैरेललोग्राम का, मतलब 42 और इंटू हाइट। ठीक, 7 से काटो, 7 6 42, 7 9 3 से काटो 2 और 3, तो h बराबर कितना आ गया मेरा, यहाँ इसको काटो 8, h बराबर कितना आ गया 24 सेंटीमीटर, 24 मीटर। ठीक, ऑप्शन नंबर डी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है, राम अपने पुत्र की वर्तमान आयु का 5 गुना है। मतलब अगर ये राम है और ये उसका बेटा है तो उसका वर्तमान आयु क्या है, ठीक है, और 5 वर्ष बाद अगर इसमें मैं 5 वर्ष ऐड कर देता हूँ तो उसकी और उसके पुत्र की आयु, उसकी आयु उसके पुत्र की आयु की 4 गुनी होगी। मतलब ये कितना है, ठीक है, तो 12 वर्ष पहले राम की आयु का अपने पुत्र कितने गुना था। देखो भैया, मैंने आपको कई बार बताया पिछले वीडियोस में भी कि जहां पे भी एज का आता है तो हमें एज का डिफरेंस सेम बनाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि आज जो डिफरेंस है मान लो 10 साल का है, आज से 10 साल बाद भी 10 साल का रहेगा और 8 साल पहले भी 10 साल का रहेगा। तो यहाँ डिफरेंस कितना आ रहा है 4, और यहाँ डिफरेंस कितना आ रहा है 3। तो 8 सेम बनाने के लिए हम क्या करते हैं, इस 3 को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब क्या आएगा 15 और 3, और इस 4 को इस वाले रेशियो से मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब कितना आएगा 16 और 4। अब देखो यहाँ पे डिफरेंस आ गया 12, यहाँ पे भी आ गया कितना 12, यहाँ पे डिफरेंस आ गया +1 और यहाँ पे भी डिफरेंस आ गया +1। ठीक, तो ये जो +1 है ये बराबर क्या है 5 साल। ठीक है, तो ये कितना हो, अपन को किसकी देखनी है आयु, अपने पुत्र की आयु है ना। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा भैया 75 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा 15। अब इसमें से 12 12 घटा दो, मतलब ये कितना हो जाएगा 12 घटाओगे तो ये हो जाएगा 63 और ये हो जाएगा 3। ठीक, इसको काटोगे तो कितने टाइम्स आ जाएगा 21 टाइम्स आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है, अब से 3 बरस बाद PQR की आयु का औसत कितना होगा 35 वर्ष। अगर 3 बरस बाद 35 होगा, ठीक है, आज कितना है एवरेज भैया 32 होगा ना। ठीक, अब P की वर्तमान आयु क्या है भैया, Q और R के वर्तमान आयु के योग के 7/17 है, है ना। ठीक है, और यदि Q और R का अनुपात क्या है 9:8, तो हमें क्या निकालना है, P और R की आयु में डिफरेंस निकालना है। चलो बहुत बढ़िया। देखो यहाँ से Q plus R कितना आ जाएगा 3, मतलब इसको अगर मैं यहाँ ले जाऊं तो इंटू 3 कर दूंगा, ये कितना आ जाएगा, ये 3 यहाँ से कट गया, 90 और 6 96, है ना। अब P equals to 96 minus Q plus R हो जाएगा भैया, इसमें रख दो तो P equal 7/17 और यहाँ पे क्या हो जाएगा 96 माइनस P। अब ये इससे मल्टीप्लाई होगा, ये इस साइड आ जाएगा, तो मतलब P plus 7/17 P, ये 7/17 इंटू 96। ठीक, इसको यहाँ करोगे तो भैया कितना आएगा 24p by 17, और 17 से 17 कैंसिल हो जाएगा, मतलब 24p बराबर 7 इंटू 96। 24 से कितना गया 4 टाइम्स, मतलब P की वर्तमान आयु कितनी आ गई 28 आ गई। ठीक, अगर अब P की 28 आ गई तो ये जो 28 बराबर है ये क्या है, मतलब इसमें यहाँ रख दो 28 तो ये कट जाएगा कितना 4, और Q plus R बराबर कितना आ जाएगा 68।
ये आया सबको समझ में। अब देखो ये जो दोनों यूनिट है इन दोनों को सम करेंगे तो 17, ये 17 बराबर 68 ही तो है, मतलब एक बराबर कितना है 4, ये 4 टाइम्स गया ना। अगर एक बराबर 4 है तो ये बराबर कितना होगा 32। अब भैया हमको P और R के उसमें डिफरेंस ही चाहिए था, कितना आएगा 4 साल का, ऑप्शन नंबर बी। एक की 32 है, एक की 28। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है, वह कौन सी छोटी सी छोटी संख्या है जिसे इसमें जोड़ा जाए ताकि वो 5 6 4 और 3 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। देखो इसके लिए हम क्या निकालेंगे, हम 5 6 4 और 3 का एलसीएम निकालेंगे, कितना आएगा। देखो एलसीएम वो होता है वो या तो सबसे बड़ा नंबर होगा या उसका मल्टीपल होगा, ठीक। सबसे बड़ा नंबर 6 है और इसकी दूसरी प्रॉपर्टी ये रहती है कि भैया ये बाकी सब नंबर से परफेक्टली विभाजित होता है, है ना। तो 5 से 6 मतलब 6 जो है वो 5 से विभाजित नहीं, मतलब 6 नहीं होगा, ठीक। इसके बाद क्या 12, 12 भी इनसे इनसे हो जाएगा, 5 से नहीं होगा, मतलब हमको एक 5 का फैक्टर चाहिए, मतलब एक 30 तो होना चाहिए, 6 पंजे 30 है ना, क्योंकि 5 एक प्राइम नंबर है, तो 30 लेकिन इससे नहीं होगा तो हम 60 देखेंगे। 60 है इसका एलसीएम, बिल्कुल है, क्योंकि देखो ये 5 से भी जा रहा है, 6 से भी जा रहा है, 4 से भी जा रहा है और 3 से भी जा रहा है, ठीक। तो अब 60 का ऐसा कौन सा मल्टीपल है जो इसके आसपास है। देखो 60 इंटू मतलब 40 करेंगे तो 2400 आएगा और उसमें 60 और जोड़ देंगे, है ना, मतलब 41वें टाइम्स कितना होगा 2460, मतलब 2460 परफेक्टली डिविजिबल हो जाएगा किससे, 60 से। अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा 60 से तो रिमाइंडर कितना आएगा, 37 आएगा। भैया इतना तक तो चला जाएगा, मतलब है ना, 60 से डिवाइड करूंगा तो 2460 तक चला जाएगा, रिमाइंडर कितना बचेगा 37। अब इसमें कितना और जोड़ दूं 60 बनाने के लिए, 23 और जोड़ दूं, मतलब इस नंबर में कितना जोड़ दूं, 23 जोड़ दूं, तो ये परफेक्टली डिविजिबल बाय ये सब हो जाएगा, ठीक। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। चलो आगे बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है अप्रॉक्सीमेट वैल्यू इसकी, देखो ये हो गया 2 और ये हो गया कितना 2, तो 36 और 2 कितना हो गया 38, ऑप्शन नंबर बी। ये तो बहुत आसान था। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन मार्क, देखो सीरीज ना हमको मतलब पहचानना आना चाहिए कि कहाँ हमको मल्टीप्लिकेशन वगैरह लगाना है और कहाँ प्लस माइनस लगाना है, ठीक है। कैसे पता लगता है, देखो यहाँ पे 325 से स्टार्ट कर रहे हैं, हम 215 ही पे पहुंचे, है ना, 5 टर्म बाद, मतलब कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं आया है। अगर यहीं पे हम एकदम 10 5 50 पे पहुंच गए होते तो मतलब बहुत डिफरेंस आया, तो मतलब कहीं ना कहीं डिवाइड हो, क्योंकि सीरीज यहाँ पे क्या हो रही है, घट रही है, तो डिवाइड हो रही होती। अगर यही सीरीज एकदम इंक्रीज होकर यहाँ पे मान लो अगर 1800 आ जाता तो मतलब क्या होता कि सीरीज में कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। लेकिन इस सीरीज को अगर देखें तो एकदम एक्सपोनेंशियल ग्रो नहीं कर रही है, तो हम क्या देखेंगे, प्लस माइनस। तो 325 में से 14 गए तो क्या करना पड़ेगा, -11। यहाँ से यहाँ गए तो क्या करना पड़ेगा, -22। और 92 से में से देखो 92 में से 60 जाओ, 32 और एक और जोड़ दो, -33, ठीक। यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, -44।
भैया ये क्या हो रहा है, 11 के मल्टीपल हो रहा है, माइनस हो रहा है, तो यहाँ क्या होगा -55। अब -55 कैसे करना, 215 में से पहले 15 घटाओ, ठीक, 200 तक पहुंचे। अब 55 में से अगर हमने 15 यूज किया तो बचा कितना 40, तो 40 घटा दो मतलब कितना 160, ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल शानदार तरीके से आगे बढ़ते हुए इसको करते हैं। ये गया कितना 4 4 3 12 और 42 और 12 कितना हो गया 54, 54 और 90 को जोड़ो, ठीक है, 90 और 54 मतलब 144 और एक घटा दो मतलब 143, इसमें 168 जोड़ दो, कितना आएगा यहाँ पे 11 11 311, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है आठवां सवाल, फिर से सिंप्लीफिकेशन का है। तो भैया हमने इसको काटा पंजे, ये हो गया 20 और 20 और ये हो गया 56, यहाँ तक कितना हो गया 56, 56 और 24 मतलब 20 और 60 कितना हो गया यहाँ पे 56 में 4 जोड़ दो, 60 और 20 80, 80 में कितना जोड़ दो 49, मतलब कितना हो जाएगा 129। इसमें से माइनस करो कितना आएगा तुम्हारा, पहले 100 घटाओ तो हम 920 पे पहुंचे, फिर 20 घटा दो तो 900 पे पहुंचे और फिर 9 घटा दो तो 891। शानदार तरीके से आंसर ऑप्शन आ गया सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है, डिवाइड 494200 किस रेशियो में, 47 और 23। देखो जब इन दोनों को सम करेंगे तो 50 और 20 70 है ना, ये 70 यूनिट बराबर कितना है 494200, एक जीरो ये काटा और एक जीरो ये काटा, 7 से काटो, 7 7 7 49 0 6 0, ठीक, 7060। तो हमें क्या करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, तो एक मल्टीप्लाई करना है 43 से और एक को मल्टीप्लाई करना है 23 से, ठीक। तो अगर मैं ऑप्शन देखूं यहाँ 460 440 420 ठीक है, तो मैं इसको कर लेता हूँ भैया, 706 को 23 से कर लेता हूँ, तो इसका 706 का दो गुना क्या होगा 1412, 1412 मतलब 1412, ठीक है, आखिरी में एक जीरो और लगा दूंगा, और उसका तीन गुना क्या होगा 2100, मतलब 20 गुना ये होगा, एक जीरो और ये होगा 2118। अब देखो 832 832 किसी में आ रहा है 16,238, हाँ एक जीरो और लगा देंगे शानदार तरीके से, ऑप्शन नंबर डी। वो पहला वाला कैलकुलेट करने की जरूरत है ही नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। क्या बोल रहा है, find the average of all the numbers between, ठीक है, which are divisible by 5। अरे ये तो बहुत आसान है, क्या क्या नंबर होंगे, 10 15 20 25 और 30। एवरेज क्या होता है, बीच वाला नंबर, बगैर देखे सीधा आंसर लगाना है 20। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा प्यार दें लाइक के थ्रू और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें प्लीज। आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, जय हिंद।